Hi friends, this is Rounak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे चैनल aalsi engineer पे। तो दोस्तों, Engineering mathematics 3 Linear Differential Equation ये यूनिट हम लोग देख रहे थे और इस यूनिट में हम लोगों ने देखा कि y को अगर फाइंड आउट करना है तो yc और yp आपको फाइंड करना ज़रूरी है। अब yp फाइंड आउट करने के तीन मेथड्स थे, उसमें से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड जिसका नाम है short cut method हम लोगों ने ऑलरेडी शुरू किया। आई होप जो भी मैं सिखा रहा हूँ आपको सब कुछ समझ में आ रहा है। हम लोगों ने short cut method की case 1, case 2, case 3 along with MCQ practice already देखा हुआ। अब अभी हम लोग केस नंबर 4, 5, 6, 7 को इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं। तो चलिए किस बात की देरी है, फिर शुरुआत करते हैं, राइट। आप देख सकते हो दोस्तों, हम लोगों ने केस नंबर 1, केस नंबर 2, केस नंबर 3 ऑलरेडी देखा हुआ है और इनसे रिलेटेड जो भी सारी हिंट्स है वो भी ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लिखी हुई है और मैंने सिखाई भी थी। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, मैंने हमेशा बोला है कि डी को हटाओ, मार्क्स लेके जाओ, तो सब जगह पे अगर आप देखोगे तो यू विल फाइंड कि ईदर डी या फिर डी स्क्वायर पे आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके का सब्सटीट्यूशन मिल ही रहा है when it comes to case number 1, 2 as well as 3, right. अभी हम लोग जाने वाले नेक्स्ट केस के लिए, दैट इज केस नंबर 4। बहुत इंटरेस्टिंग केस है, देख सकते हो P I when f of x is equal to clearly लिखा हुआ है एक्स रेस टू एम, मतलब कोई पॉलिनोमियल रहेगा, अलजेब्रिक फंक्शन रहेगा, तो इन दैट केस आप लोग केस नंबर 4 को ऑफिशियली यूज कर सकते हो। रहा पहला सवाल कि सर डी को हटाओ, मार्क्स लेके जाओ स्ट्रेटेजी के हिसाब से, यहाँ पे हम लोगों ने क्या करना है, तो let me tell you something दोस्तों, आपको इस केस में जरूरी है कि हिंट देखो क्या लिखी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। What you have to do is use, क्या लिखा है, बाइनोमियल सीरीज। अब बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है कि सर डायरेक्टली डी का रिप्लेसमेंट देना चाहिए था, ये कहां से बाइनोमियल सीरीज आई। तो देखिए दोस्तों, पूरी सीरीज बिल्कुल मत याद रखिए, सिर्फ दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले मैं आपको बता देता हूं, फिर हम लोग इमीडिएटली इनके सम्स के ऊपर अटैक करने वाले। तो ये बाइनोमियल सीरीज का ये बेसिकली इशू क्या है मैं बताता हूँ। What you have to do, you just have to remember दो फॉर्मूलाज मेरे दोस्तों। देखो 1 अपॉन 1 प्लस जेड, अगर मैंने ऐसे लिखा है तो ये जो ब्रैकेट की टर्म है ये अगर मुझे ऊपर लेके जानी है तो this clearly looks like 1 plus z raise to कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, माइनस वन हो जाएगा। सो, अगर आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है तो सिमिलरली एक और टर्म होगी जो कि 1 अपॉन 1 माइनस जेड के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो आप लोग इसको लिख सकते हो 1 माइनस जेड रेस टू कितना हो जाएगा, माइनस वन। इन दोनों के लिए बाइनोमियल सीरीज के हिसाब से एक फॉर्मूला बनता है और वो फॉर्मूला मैं आपको अभी बताने जा रहा हूं, आपको उसको एज इन ट्रिक याद रखना है। देखो टर्म्स में कैसे लिख रहा हूं, देखो 1 Z, z square, z cube and so on and so forth, correct. Similarly 1, z, z square, z cube and so on and so forth. I hope आपको समझ में आ रहा है। अब ये जो मैंने लिखे हुए हैं इनमें सिर्फ आपको प्लस माइनस का जुगाड़ करना है, मैं बताता हूँ। यहाँ पे जब आपको प्लस साइन दिखाई देती है तो आपको करना है ऑल्टरनेट प्लस माइनस, मतलब यहाँ पे प्लस है उसके बाद आपकी आएगी minus, plus, minus, plus and so on and so forth, आपको आपके टर्म्स दिखाई देना शुरू हो जाएंगे। इजी है, सिंपल है। अब देखो जब आपको बीच में माइनस साइन दिखाई देती है तो आपको उल्टा दिमाग लगाना है और सब जगह पे जहां जहां पे आपको साइंस दिखाई दे रही है जगह, वहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव साइन देनी है। देखो जब बीच में नेगेटिव साइन रहेगी सब कुछ पॉजिटिव में आएगा, जब बीच में पॉजिटिव साइन रहेगी तो alternate plus minus plus minus के हिसाब से आपको डील करना है, राइट। अब इसके नेक्स्ट स्लाइड में आप लोग मुझे ये फॉर्मूला वापस याद करके बताओगे कि किस तरीके से इसको याद रखना है। अभी फिलहाल इस पेज के लिए मैं फॉर्मूला ऐसे ही यहाँ पे रखता हूँ। Let's move on for the sum. देखते हैं कौन सा किस तरीके से सम हम लोग सॉल्व करेंगे। एक ट्रायल सम ले लेता हूँ दोस्तों, किस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे थोड़ा सा कोशिश करते हैं। चलिए लेट्स हैव अ सम, easy वाला सम ले लेते हैं कोई, ठीक है। चलो डी क्यूब माइनस एट ले लेते हैं, y is equal to x raise to four is our sum, right. देखो सबसे पहली स्टेप जो आपको करनी है वो क्या करनी है, आपको y अंकल को एज इट इज लिखना है। वन अपॉन यहाँ पे आएगा आपका डी क्यूब माइनस एट का टर्म, करेक्ट है। इसी के साथ यहाँ पे आएगा एक्स रेस टू फोर। पहले तो मुझे बताओ ये केस नंबर फोर क्यों है। द ओनली रीजन ये केस नंबर फोर है वो ये है कि यहाँ पे आपको अल्जेब्रिक टर्म देखिए, that is x raise to four. अब मुझे बताइए, हिंट तो हम लोगों के पास यही है कि हम लोग कौन सा सीरीज यूज करें, बाइनोमियल सीरीज। अब सच सच मुझे बताओ, बाइनोमियल सीरीज मतलब मैंने बोला है कि आपको ये पहला फॉर्मूला और ये दो फॉर्मूले बस आपको याद रखना है। क्या आप मुझे बता पाओगे इन दोनों फॉर्मूला में आपको कौन सी कॉमन चीज दिखाई दे रही है? याद रखो दोनों फॉर्मूला के ब्रैकेट को अगर आप देखोगे तो ब्रैकेट के अंदर आपको हमेशा एक टर्म दिखाई देगी which is nothing but one. तो एट एनी कॉस्ट जब भी कोई सम रहेगा आपने कोशिश करनी है कि ब्रैकेट में आपको दिखनी चाहिए टर्म वन। तो आप किस तरीके से लेके आओगे मैं बताता हूं आपको। ये देखो, ये वन की टर्म आप एज इट इज रखो। अब इसमें वन लाने के लिए जो lowest power term of D है, मतलब यहाँ पे कौन है अभी माइनस एट, राइट। तो ये जो एट का टर्म है अलॉन्ग विद द साइन उठा के पूरी तरीके से बाहर लेके आओ। भाई सिंपल मैथमेटिक्स से अगर माइनस एट बाहर निकला तो आप सबको पता है क्या रहने वाला है, वन रहने वाला है। इसके बाद क्या करोगे, जो भी बचा है मेरे दोस्त, यानी कि डी क्यूब बचा है जो आपने बाहर निकाला वो टर्म से उसको शानदार तरीके से क्या करो, डिवाइड करो। अब लोगों के कुछ डाउट, अरे सर ये ऐसे इतना सही दिख रहा था ऐसे खराब क्यों हो गया? मेरे भाई अगर आपको डाउट है तो भाई को अंदर लेके देखो, you will find the same to same term जो कि ऑलरेडी ऊपर थी। I hope the idea behind it is clear. अब ये तो सही है कि ये माइनस वन बाई एट का टर्म जैसा वैसे रहेगा, तो मैं उस टर्म को तो फिलहाल भाई माइनस वन बाई एट को एज इट इज लिख रहा हूँ। ये टर्म को रीराइट अगर करूँ तो देखो ये माइनस वाली साइन बाहर लेके आ सकते हैं और यहाँ पे आएगा डी क्यूब साथ में एट और यहाँ पे लग गया आपका bracket along with x raise to four. आप सब मेरे साथ हो, आपको समझ में आ रहा है क्या चल रहा है। अब इसके इमीडिएट बाद की स्टेप में मैं क्या कर सकता हूँ, minus one by eight as it is, ये पूरी टर्म जो नीचे दिखाई दे रही है उसको हम लोग ऊपर उठा सकते हैं। तो अगर मैं ऊपर उठाऊं तो भाई दिखेगा one minus d cube by eight raise to कितना हो जाएगा माइनस वन और हो जाएगा एक्स रेस टू फोर। समझ में आया हम लोग यहाँ पे कहाँ तक आए और किस तरीके से हम लोग इस टर्म को सॉल्व कर रहे हैं। तो देखो माइनस वन बाई एट तो ऑलरेडी बाहर था, जो टर्म नीचे थी बस उसको उठाया है मैंने ऊपर रेस टू माइनस वन करके एक्स रेस टू फोर। अब आपको करना क्या है, what you have to do, you just have to focus on this particular term. मुझे बताइए ये टर्म इन दो फॉर्मूला में से कौन से फॉर्मूला के साथ मैच होती है। एब्सोल्युटली ये टर्म आपकी इस one minus z raise to minus one के साथ मैच हो रही है। तो मुझे बताओ अगर आप कंपेयर भी करो तो आपको आपकी z की वैल्यू मिल जाएगी कंपैरिजन के बाद, वन के साथ वन, माइनस के साथ माइनस, z जो हो जाएगा that would be nothing but d cube by eight. दोस्तों z कुछ भी हो सकता है, काफी बड़ी वैल्यू भी हो सकती है, यू शुड अंडरस्टैंड कि यहाँ पे जो भी z है वो आपको दिमाग में रखना है। अब मुझे बताइए यहाँ पे आप लोग क्लियरली लिख सकते हो यूजिंग सीरीज, है ना, कौन सी सीरीज, बाइनोमियल वाली सीरीज अगर हम लोग यूज करें तो उस सीरीज के हिसाब से हमें कुछ आंसर्स मिलते हैं, तो वो किस तरीके से आ रहे हैं वो देखते हैं। यूजिंग सीरीज अगर मैं करूं तो देखो दोस्तों ये माइनस वन बाई एट का टर्म जैसा वैसे लिख दिया, सही है। अब यहाँ पे आपका फॉर्मूला होगा वन, देख लो, उसके बाद क्या आनी चाहिए थी साइन, प्लस, उसके बाद मैंने क्या लिखना है z, z तो आपको पता है कंपेयर करने के बाद मिल चुका है, that is d cube by eight, सही है ना। उसके बाद प्लस करना है, z का स्क्वायर है यानी कि वापस डी क्यूब बाय एट भाई साहब का क्या होगा स्क्वायर, और इस तरीके से सारी की सारी टर्म्स आपकी डॉट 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 करके मैं आगे लेके जा रहा हूँ और बढ़िया सा एक्स रेस टू फोर का टर्म जो है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। आया समझ में? अब मुझे बताइए कभी भी लाइफ का और न्यूमेरिकल का डॉट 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 से आंसर आपको नहीं मिल पाएगा। तो अगर आपको सोल्यूशन निकालना है तो आपको सोचना पड़ेगा कि ये जो डॉट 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 वाली चीज़ है इस पे किस तरीके से काम किया जाए। चलो मैं आपको एक बढ़िया से हिंट देता हूँ, आपने इस केस में किस चीज़ पे फोकस करना है वो बता देता हूँ। ये आपका एक्स रेस टू एम वाला जो आपको एम दिखता है ना, उसके ऊपर आपको क्लियरली फोकस करना है। मतलब आपको जो राइट हैंड साइड दी है उसमें जो एक्स की टर्म है उसकी हाईएस्ट पावर चेक करो। अभी फिलहाल तो सम के हिसाब से मुझे दिखाई दे रही है हाईएस्ट पावर इज फोर। देखो अगर x की हाईएस्ट पावर फोर है तो अंदर जितने भी डी है उनकी भी हाईएस्ट पावर 4 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, अदर वे राउंड 4 तक ही होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है जो आपको पता होना चाहिए। अगर मैं इसको एज इन रूल देखूं तो minus one by eight as it is आएगा, 1 प्लस ये टर्म हो जाएगी डी क्यूब बाय एट, और आप देख सकते हो d raise to six by हो जाएगा 64 और so on and so forth, और यहाँ पे आएगा एक्स रेस टू 4। क्या आप मुझे बता पाओगे इसमें अगर आपकी एक्स की हाईएस्ट पावर 4 है तो आपके डी के भी हाईएस्ट पावर की टर्म कहाँ तक आनी चाहिए थी, 4 तक के। तो देख लो मेरे दोस्तों, आपको क्लियरली समझ में आएगा कि ये जो डी रेस टू 6 वाली टर्म और उसके आगे का पूरा का पूरा पार्ट आपने नहीं लिखा तो भी चलेगा, बिकॉज इन सब की पार आगे जाके 4 से एब्सोल्युटली ज्यादा ही हो रही है। तो बेस्ट थिंग इज आपको इस केस में माइनस वन बाई एट लिखना है, 1 प्लस लिखना है डी क्यूब बाई एट, सही है ना, और यहाँ पे बढ़िया सा एक्स रेस टू कितना करना है, 4 करना है। यहाँ तक सबको समझ में आया। अब ये एक्स रेस टू 4 वाली टर्म को भाई साहब मैं अंदर लेके जाता हूँ तो देखो मुझे क्या मिलता है, minus one by eight as it is, भाई को अंदर लो तो 1 इंटू एक्स रेस टू 4 होगा, और ये वन बाई एट लिखता हूँ दोस्त, और यहाँ पे डी क्यूब ऑफ क्या करते हैं, एक्स रेस टू 4 हम लोग करेंगे। यहाँ तक सबको समझ में आया। जो टर्म ऑलरेडी बाहर थी उसको बस मैंने यहाँ पे अंदर लिया है, अभी भी सम खत्म नहीं हुआ है बिकॉज डी की टर्म नहीं हटी है। अब मजेदार किस्सा बताता हूँ, इस पूरे टर्म को हम लोगों को सॉर्ट करना है तो एक ट्रिक बताता हूँ। D of x raise to 4 अगर करने की बारी आई, अब डी का मतलब क्या होता है आप सबको पता है, डी मतलब डेरिवेटिव, तो एक्स रेस टू 4 में धक्का मारो स्ट्रेटेजी के हिसाब से 4 नीचे आएगा और ऊपर बैठेगा छोटा भाई, दैट वी ऑल नो, इसका डेरिवेटिव एक्स रेस टू एन के हिसाब से हम लोगों ने फाइंड आउट किया, करेक्ट है। अब एक काम करते हैं, एक और बार इस भाई का मुझे आप डेरिवेटिव बता दो, आई नो आप लोग बता सकते हो तो बताओगे क्या करना पड़ेगा। ये 4 तो आपका एज इट इज है, इसके साथ वापस धक्का मारो स्ट्रेटेजी करके आपको यहाँ पे मिल, दिखाई देगा एक्स स्क्वायर, क्लियर है। अब इसके बाद एक और बार प्लीज आप अगर मेरे लिए करोगे तो what you will get is 4 into 3 into 2 और यहाँ पे आएगा एक्स रेस टू 1, यानी कि ये मुझे क्लियरली 24x के हिसाब से दिखाई दे रहा है। तो देखो दोस्तों, अब जब मैं इसकी फाइनल स्टेप लिखूंगा तो माइनस वन बाई एट तो मेरे पास ऑलरेडी था, एक्स रेस टू 4 की टर्म मेरे पास थी, वन बाई एट मेरे पास था। अब बताइए इस पूरे टर्म को आप क्लियरली यहां से उठा सकते हो and the answer that you get in this case is 24x, जिसको सिंप्लीफाई करोगे तो you will get your answer as to be, ये मैं फाइनल आंसर लिख रहा हूं, माइनस वन बाई एट रहेगा, साथ में आएगी टर्म एक्स रेस टू 4, उसके साथ आएगी टर्म प्लस और यहाँ पे आएगा सिर्फ और सिर्फ थ्री एक्स। मेरे प्यारे दोस्तों, ये है आपका फाइनल आंसर जब भी कभी आपको कोई सम केस नंबर फोर से सॉल्व करना होता है। तो देखो पहले बाइनोमियल सीरीज पे फोकस करो, दो फॉर्मूलाज। सेकंड स्टेप किसको बाहर निकालना है ताकि नीचे वन मिले, और तीसरी स्टेप x की हाईएस्ट पावर जितनी होगी उतनी ही आपको d की हाईएस्ट पावर दिखाई देगी, रखनी पड़ेगी। आया समझ में? If this sum is clear, next sum में आप मुझे खुद सपोर्ट कर रहे हो। देखते हैं हम लोग नेक्स्ट सम के लिए। बिफोर दैट आपने मुझे फॉर्मूला बताना है जो हम लोगों ने अभी अभी बाइनोमियल सीरीज का देखा है। बताओगे एक बार? चलो चलो बताओ सब लोग। वन अपॉन क्या था? वन प्लस जेड था, है ना? वन अपॉन क्या था? वन माइनस जेड था। सिंपली इसको one plus z raise to minus one लिखा था, इसको लिखा था one minus z raise to minus one. क्या हिंट, क्या ट्रिक्स बोली थी, जल्दी जल्दी बताओ। प्लस है, एक तो एक फॉर्मेट फिक्स्ड है, one z z square z cube, correct, one z z square z cube and so and and so forth, true. अब मुझे फटाफट बताओ, बीच में प्लस साइन होगी तो आपको alternate plus minus plus minus आपके सर ने सिखाया था, और जब नेगेटिव साइन होगी तो सर ने सिखाया था सब जगह पे चुपचाप पॉजिटिव साइन दो, बात को खत्म करो, उल्टे दिमाग से काम करता है। तो बाइनोमियल सीरीज मैंने बस आप ही के लिए लिखी है। अब जा रहे हैं हम लोग सम के लिए, and the sum will be d cube minus five d square minus sorry plus seven d minus twelve into y is equal to x. ऐसे ही रैंडमली मैंने सम उठाया, तो सम को देख के मुझे फटाफट बताइए दोस्तों, राइट साइड में आपको एक्स रेस टू वन वाली टर्म जरूर दिखाई देगी, तो this belongs to hundred percent case number four से बिलोंग करता है। पहली स्टेप भगवान की स्टेप, y को एज इट इज रखो, पूरी टर्म छापो, d cube minus five d square plus seven d minus twelve, और यहाँ पे आएगा आपका x। यहां तक सबको समझ में आया? अब मुझे जल्दी जल्दी बताओ, यहां पे मुझे बाइनोमियल सीरीज अगर यूज करनी है तो एट एनी कॉस्ट मुझे नीचे कौन सी टर्म चाहिए? वन की टर्म आनी चाहिए, तो वन लाने के लिए आपने क्या करना है, सिखाया था, चलो बताओ। Highest power term of d along, sorry lowest power term of d along with the sign, यानी कि यहाँ पे कौन है, माइनस ट्वेल्व को उठा के पूरी तरीके से बाहर लाओ। जैसे ही माइनस ट्वेल्व बाहर आएगा, यहाँ पे जो दिखाई देगी पहली term, that would be nothing but one. I hope आपको समझ में आ रहा है जो भी मैं सिखा रहा हूँ। देखिए अगर ये वन यहाँ पे आया तो बची हुई जो भी टर्म होगी, जैसे सिखाया था, d cube minus five d square plus seven d upon minus twelve आपका एज इट इज रहेगा, और यहाँ पे आएगी सिर्फ x की टर्म। आई होप यहाँ तक बहुत अच्छे से आपको समझ में आया। एक स्टेप और करूंगा आपके लिए, ये माइनस वन बाई ट्वेल्व तो भाई अभी फिक्स हो गया, सही है ना।
हाँ, तो ये माइनस वन बाई ट्वेल्व का टर्म जो है वो आपका फिक्स हो गया। ऊपर से वन अपॉन आप देख सकते हो आपको जो टर्म दिखाई देगी वन एज इट इज, ये माइनस साइन आएगी इधर पे और आपको मिलेगा d cube minus five d square plus seven d upon कितना दिखाई देगा, ट्वेल्व दिखाई देगा। ट्रू। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपकी टर्म दिखाई देगी आपको x। यहाँ तक आई डोंट थिंक सो किसी को किसी तरीके का डाउट है। अब मुझे बताइए इस टर्म को अगर मैं ऊपर उठाऊं तो minus one by twelve as it is आएगा, ये पूरी टर्म ऊपर उठ गई तो वन माइनस आएगा d cube minus five d square plus seven d upon सिर्फ और सिर्फ आएगा ट्वेल्व ब्रैकेट कंप्लीट और ये bracket complete raise to minus one और चुपके से लग जाएगा x। चलो फटाफट बताओ, इसको आप कंपेयर करोगे तो एब्सोल्युटली बाइनोमियल सीरीज का पहला या दूसरा कौन सा फॉर्म यूज करोगे? करेक्ट है भाई, यहाँ पे दिखाई दे ही रहा है, हम लोग इसको क्लियरली इस वन माइनस जेड वाले फॉर्मेट से कंपेयर कर सकते हैं। देखो z कितना बड़ा दिख रहा है, मिलने दो, जो भी हो रहने दो, आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, आप बस अपना अपना काम करो। माइनस वन बाई ट्वेल्व का term as it is, according to the formula it should be one plus, then what should you write, you should write z। तो आपने यहाँ पे लिख दिया z का टर्म जो कि बहुत ही बड़ा है, कोई बात नहीं, ये मैंने पूरा का पूरा यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद मैंने प्लस करके क्या करना चाहिए था, z का स्क्वायर। अब आप सच सच बताओ, मैं लिखने के लिए मुझे कोई दिक्कत है नहीं, चलो लिख ही देता हूँ आपके लिए, बट आपने खुद ने भी थोड़ा स्मार्टली सोचना चाहिए इस केस में कि क्या सीन होने वाला है। स्क्वायर लग गया, डॉट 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 और चुपके से यहाँ पे लग गया x। अब आप मुझे खुद बताइए आपकी x की हाईएस्ट पावर कितनी है, वन है। तो मुझे बताइए रूल के हिसाब से अगर x की हाईएस्ट पावर वन है तो आपके d की भी हाईएस्ट पावर कितनी दिखाई देनी चाहिए, वन दिखाई देनी चाहिए। तो चलो बताओ, ये तो स्क्वायर में है तो ये पूरा का पूरा टर्म ही आपका हट गया। यहां से आप लोगों का क्यूब वाला टर्म हट गया बिकॉज x की हाईएस्ट पावर जो है वो सिर्फ और सिर्फ हम लोगों को वन है, तो d का भी हाईएस्ट पावर वन दिखाई देगा। अब बचा ही क्या यार, इत्तू सा आपका sum minus one by twelve as it is, one as it is, plus you will be writing this as seven by twelve जितना मुझे दिखाई दे रहा है d, और यहां से आएगा x। Isn't it easy? Now आप खुद मुझे बता दो, माइनस वन बाई ट्वेल्व भाई साहब को एज इट इज रखता हूँ, ये वन सॉरी ये जो x है उसको अंदर ले लेते हैं, तो x प्लस सेवन बाई ट्वेल्व लिखेंगे और वापस डेरिवेटिव ऑफ कितना लिखेंगे, x लिखेंगे। तो चलो बताओ जल्दी से, your answer in this case would be minus one by twelve को एज इट इज रखा, x को एज इट इज रखा, seven by twelve derivative of x आपको भी पता है, x का with respect to x derivative करोगे तो वन आएगा, d भाई साहब गायब हो चुके और ये मिल चुका है आपको आपका sum. I hope the idea behind it is clear. Start से लेके एंड तक के आपको पूरी concept regarding case number four जो है वो समझ में आई है। तो चलिए अब देखते हैं इस पे किस तरीके से एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं, थोड़ा सा लॉजिक लगाते हैं और देखते हैं कि आंसर्स हम लोगों के किस तरीके से आ सकते हैं। चलो सम ऑलरेडी लिखा हुआ है, d cube y by d x cube लिखा है, plus eight y is equal to बहुत बड़ी टर्म दी है x raise to four plus two x plus one. इस टर्म को हम लोगों को क्रैक करना है। तो चलिए देखते पहले तो किस तरीके से हम लोग आंसर्स लेके आ सकते हैं। सबसे पहली चीज जो भी है उसको मैं शॉर्ट में लिख देता हूं। पहले तो this is d cube plus eight, आप साथ हो ना मेरे, इज इक्वल टू पूरी टर्म को ब्रैकेट लो, सबको इकट्ठा लो, बिकॉज ये पूरी की पूरी एक अलजेब्रिक टर्म है, पॉलिनोमियल वाली टर्म है। अब y अंकल को आप एज इट इज लिखोगे तो वन अपॉन आएगा d cube plus eight if I am not wrong, और यहाँ पे आएगा x raise to four plus two x plus one. Clear है? अब यहां से आपको पता है, मुझे पता है, कुछ भी हो मुझे अगर नीचे वन वाली टर्म चाहिए, याद करो नीचे अगर मुझे वन चाहिए तो lowest power term of d along with sign मुझे उठानी है, यानी कि एट को मैंने बाहर लिया तो मुझे मिला वन और यहां पे बढ़िया से डी क्यूब बाय एट हो गया। सो बाहर निकालने के बाद की ट्रिक आपको पता है, हम लोगों ने ऑलरेडी दो सम बढ़िया तरीके से सॉल्व किया हुआ है, इसको थोड़ा फास्ट भी करना पड़ेगा, काफी बड़ा सम है। अब यहाँ तक आने के बाद आप खुद मुझे बता दो कि किस तरीके से सॉल्व किया जाए। आपको एक बात पता चली, कुछ भी हो यहाँ पे एट वाली टर्म तो दिखाई दे रही है। सो ये जो वन बाई एट है ये आपके ऑप्शन में होना चाहिए था, तो वन बाई एट तो एब्सोल्युटली हम लोगों को यहाँ पे ऑप्शन में दिखाई ही दे रहा है। तो ये ए बी और डी में से कुछ ना कुछ हम लोगों का आंसर जो है वो हो सकता है, राइट। अब इसके इमीडिएट बाद के स्टेप में आप क्या करोगे, आपका वन बाई एट वाला भाई साहब एज इट इज रहेगा, इसको उठाओ, फटाफट उठाओ, तो ये वन प्लस हो जाएगा डी क्यूब बाई एट हो जाएगा और भाई साहब उठ के रेस टू माइनस वन हो जाएंगे, साथ में x raise to four plus two x plus one वाली टर्म, डन। अब आप मुझे बताइए ये वाला फॉर्म आप लोग किसके लिए यूज करोगे? इसके लिए आपको एक बाइनोमियल सीरीज सिखाई गई थी, कौन सी सीरीज थी जो आपको सिखाई थी बताइए जल्दी से, मैं लिख देता हूं यहाँ पे one plus z raise to minus one. कुछ याद है? अगर negative sign sorry positive sign हो तो आपको किस तरीके से सॉल्व करना है, वन जेड जेड स्क्वायर वाले टर्म को आपको करना है ऑल्टरनेट प्लस माइनस के हिसाब से। ये मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं दोस्तों, बस मैं यहाँ पे अब यूज करने जा रहा हूं, तो please have a look at it. ये दिखाई देगा one by eight uncle as it is one, then minus, उसके बाद आएगा z यानी कि डी क्यूब बाई एट, उसके बाद आएगा प्लस आएगा z का स्क्वायर यानी कि डी क्यूब बाई एट का स्क्वायर डॉट डॉट डॉट, और यहाँ पे आएगा X raise to four plus two x plus one का टर्म। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ रहा है। अब आप मुझे सच सच बताइए, इसमें आपको x की जो हाईएस्ट पावर टर्म दिखाई दे रही है वो कितनी दिखाई दे रही है, फोर। तो जब ये सॉल्व होगा तो आप देख सकते हो d क्यूब का स्क्वायर मतलब पावर फोर से ज्यादा हो रही है और डॉट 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 का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो यहाँ पे आपकी टर्म जो बची ना मेरे दोस्तों, बस इतनी सी टर्म बची, यानी कि you have got one by eight, right. एक काम करते वापस लिखता हूँ, you have got what one by eight आपको मिल चुका है, है ना। इसके साथ आपको यहां पे दिखाई देगा one minus d cube by eight, right, और पूरी टर्म है x raise to four plus two x और यहाँ पे आएगी टर्म आपकी वन। सही है। अब देखो इतना सब कुछ करने के बाद भाई को पूरी तरीके से अंदर लो तो आपकी वन बाय एट की टर्म एज इट इज होगी, पूरी टर्म अंदर आने के बाद आएगा x raise to four plus two x plus one plus sorry minus one by eight d का क्यूब और आएगा x raise to four plus two x और कितना आएगा, प्लस वन आएगा। समझ में आया सबको? अब रहा सवाल, सब कुछ ऑलमोस्ट खत्म है, बट एक इशू है, ये जो d की टर्म है वो अब तक गई नहीं है। तो चलिए हटा देते हैं। आपको तो पता है किस तरीके से d का क्यूब मतलब तीन बार डेरिवेटिव लेना है। चलो आप ही बता दो शॉर्ट में मुझे, अगर मैं, अ, सिंपली इसके लिए जाऊँ, हाँ, तो मुझे क्या मिलेगा। पहली बार जब मैं डेरिवेटिव लूंगा x raise to four plus two x plus one, चलो फटाफट बता दो, थोड़ा स्पीड अप करना पड़ेगा। This will be four x cube, right, plus कितना होगा टू। सबको पता है डेरिवेटिव कैसे लेना है, n x raise to n minus one formula के हिसाब से ले रहा हूँ। एक और बार का डेरिवेटिव बता दो, चलो x raise to four plus two x plus one का बता सकते हो, comes out to be twelve x square plus यहाँ पे एब्सोल्युटली क्या आएगा, टू का डेरिवेटिव आपका जीरो आएगा। इसके बाद एक और बार अगर आपने डेरिवेटिव लिया मेरे भाई तो x raise to four plus two x plus one का डेरिवेटिव आएगा सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फोर एक्स। इस तरीके का सम हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। तो बताइए अब मैं यहाँ पे सब कुछ अगर मुझे फाइनली लिखना है तो आई राइट वन बाई एट जो कि है x raise to four plus two x plus one, right, minus one by eight, और इस पूरे टर्म के लिए मुझे सब्स्टिट्यूशन मिल चुका है दैट इज ट्वेंटी फोर एक्स। तो ट्वेंटी फोर और ये जाएगा, यहाँ पे यूल गेट थ्री। अब देखो फाइनल आंसर जब आप लिखोगे तो वन बाई एट तो आएगा ही आएगा, एक्स रेस टू फोर आएगा, यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे माइनस थ्री एक्स है तो आएगा माइनस एक्स और साथ में आएगा प्लस वन। तो मेरे भाई this is your final answer. और जिस तरीके से यहाँ पे ऑप्शंस दिए मेरे हिसाब से option number D is nothing but your final answer. आया समझ में? सम काफी बड़ा था एक्चुअल में इसके ऑप्शंस में मैंने बहुत सेम सेम ऑप्शन रखे, इसलिए थोड़ा टाइम हम लोगों को ज़्यादा लगा। कोई बात नहीं है, अगर ये पैटर्न आपके लिए पूरी तरीके से आपको समझ में आया है तो क्यों ना जाए हम लोग अब नेक्स्ट सम के लिए। देखिए नेक्स्ट वाला सम है d raise to four plus d square plus one into y is equal to fifty three x square plus seventeen. अब जैसे कि आपको ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, हम लोग एक ऑप्शन को तो ऑटोमेटिकली काट सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी हो आपका 53 एक्स स्क्वायर वाला टर्म जो है वो हमेशा आएगा, तो इसका मतलब है कि ये जो थ्री एक्स स्क्वायर वाला ऑप्शन है ये आपका आंसर ऑप्शन नहीं हो सकता है। तो आपके पास एक दो तीन, चलिए ना देखते हैं फटाफट, आपको तो पता ही है किस तरीके से सॉल्व करना है। I keep y as it is, one upon I write d raise to four plus d square plus one, और भाई साहब को साथ में लिख लेता हूँ पूरी term that is fifty three x square और साथ में आएगी प्लस सेवनटीन वाली टर्म। क्लियर है? अब मुझे बताइए इसके बाद की नेक्स्ट स्टेप, आपको मुझे सबको पता है एट एनी कॉस्ट मुझे नीचे के टर्म में कौन चाहिए, वन चाहिए। तो आप देख सकते हो भाई लक इतना अच्छा है हम लोगों का इस सम के लिए, ऑलरेडी यहाँ पे इनबिल्ट आपकी टर्म है, आपको वन दिखाई दे रही है, तो भाई इसको सही से लिख दो ना बस, one plus make it look like ये डी स्क्वायर और इसको लिख दो डी रेस टू फोर और ब्रैकेट कंप्लीट करके खुश रहो, ये आपका 53 एक्स स्क्वायर प्लस सेवनटीन। समझा आपको कितना आसान हुआ आपका काम इस केस में, ऑलरेडी वन था। अब आप इसको उठा के लिख सकते हो one plus the whole term that is d square plus d raise to four, right, raise to minus one, और यहाँ पे आया आपका 53 एक्स स्क्वायर प्लस सेवनटीन। अब मैंने ये ऑप्शन मना करने का रीजन ये दिया है क्योंकि ये जब सॉल्व होगा तो ये वन के साथ अंदर मल्टीप्लाई होने के बाद 53 एक्स स्क्वायर की टर्म तो आपकी आनी ही आनी है। अब बताइए यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? करेक्ट, हमें बाइनोमियल सीरीज का जो आपको फॉर्मूला मैंने सिखाया है, तो यूजिंग दैट बाइनोमियल सीरीज, अब मैं वापस फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ, आपको याद है, आई नो, आप लिख सकते हो वन माइनस जेड, देखो सही बोल रहा हूँ ना मैं, प्लस जेड स्क्वायर, हम्म, और डॉट डॉट डॉट, और यहाँ पे आएगा 53 एक्स स्क्वायर प्लस सेवनटीन। चलो फटाफट हटाओ जो टर्म्स नहीं लग रहे। एक्स की highest power in this case is two, तो अगर एक्स का हाईएस्ट पावर टू है तो ये तो भाई स्क्वायर बन रहा है, तो ये तो बिल्कुल ही नहीं आएगा। अब ये डी रेस टू फोर भी टर्म नहीं आएगी, तो आपका सम बचा ही कितू सा, आपका सम बचा वन माइनस डी स्क्वायर और इनके साथ आई आपकी टर्म 53 एक्स स्क्वायर प्लस आया मेरे दोस्त सेवनटीन। समझ में आ रहा है सब कुछ? अब इसको पूरी तरीके से अंदर ले लेते हैं तो भाई साहब दिखाई देंगे 53 एक्स स्क्वायर प्लस सेवनटीन माइनस डी का स्क्वायर और वापस आएगा 53 एक्स स्क्वायर प्लस सेवनटीन। आया समझ में आपको? अब मैं इसको पूरी तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। उसके लिए हम लोगों को ये जो डी स्क्वायर वाला टर्म है ये पूरा का पूरा हटाना पड़ेगा। आप खुद ही बता दो ना मुझे, derivative of 53x square plus seventeen अगर मुझे करना है तो my answer would be what? धक्का दो तो n x raise to n minus one के हिसाब से डायरेक्टली 106 होगा बिकॉज 53 इंटू टू होगा और यहाँ पे आएगा x, कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0। एक और बार इस बंदे का डेरिवेटिव लो तो you will get your answer as to be only 106 because x का with respect to x derivative होता है 1, तो पूरी टर्म हट जाएगी और इस पूरे टर्म की जगह पे कंपेयर करोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ लिखना है 106। तो चलिए भाई लिख देता हूँ, क्यों ना हम लोग इसको और इजी करें। 53x square plus 17 आएगा, माइनस साइन है और यहाँ पे प्यारा सा 106 आएगा। तो ये सब कुछ सॉल्व होने के बाद 53x स्क्वायर तो रहेगा ही रहेगा, माइनस एटी नाइन, इस तरीके से कुछ आपको आपका फाइनल आंसर दिखाई देगा। ये है आपका final answer. So option number B जो है वो आपका फाइनल आंसर रहेगा। आई होप आपको ये केस नंबर 4 जो है वो पूरी तरीके से समझ में आई है। चलिए आगे बढ़ते केस नंबर 5 के साथ। आप देख पा रहे हो P I when f of x is equal to, clearly यहाँ पे दो टर्म्स एट ए टाइम दिखाई दे रहे हैं, e raise to x into लिखा हुआ है v। अब इसका मतलब आपको पता होना चाहिए कि एट ए टाइम जब दो टर्म्स आते हैं तो केस नंबर 5 में हमें क्या करना है। तो सबसे पहली हिंट, जब भी कभी एट ए टाइम दो टर्म आते हैं तो आपने उसमें से एक को उठाना है, यानी कि किसको उठाया, e to the power x वाली टर्म को उठाया और उसको पूरी तरीके से गेम से क्या करो, बाहर निकालो। So take e raise to x out would be your first step. लेकिन ये जैसे खत्म होता है आपके पास जितने सारे डी है आपको भी सारे डी लोगों को रिप्लेस करना पड़ेगा बाय डी प्लस ए। अब आप पूछोगे सर ये ए कौन है, आप देख पा रहे हो एक्स का कोएफिशिएंट ऑलरेडी ए है, तो जो भी डी आप रिप्लेस करोगे वो अब डी प्लस वो ए वाली वैल्यू रहेगी, ये आपको हमेशा याद रखना है। और उसके बाद पता है आपको सम का क्या होने वाला है, उसके बाद आपका ये पूरा का पूरा जो केस 5 है ना मेरे दोस्त, ये ईदर केस नंबर 4 में कन्वर्ट होगा या फिर केस नंबर 2 में कन्वर्ट होगा या फिर केस नंबर 7 में कन्वर्ट होगा या फिर एक वन अपॉन डी स्क्वायर जैसा कोई फॉर्मेट आता है इसमें कन्वर्ट होता है। तो समझ लो केस नंबर 5 में बस आपको दो ही स्टेप सही से करने हैं, बाद में आपका काम पूरा खत्म है। आप खुद ही देख लो, केस 4 हम लोग अभी अभी सीखे, केस 2 मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में आपको बताया है। अब इस इन दोनों के साथ जो टर्म बचती that is case number 7 और वन अपॉन डी स्क्वायर, इन दोनों पे हम लोग अभी काम करेंगे सो दैट केस नंबर 5 का पूरा का पूरा मैटर जो है वो क्लोज हो जाएगा। तो चलिए एक हाथ कोई सम देख ही लेते जिसको हम लोग सॉल्व कर पाएंगे। चलिए मैं एक सम ले लेता हूँ, let's have D square plus two D plus three, है ना, y E raise to two x into ले लेते हैं एक्स स्क्वायर। सबसे पहले तो मुझे बताओ कैसे आपको समझ में आया कि this clearly belongs to case number five. At a time कितने लोग? दो। कौन से फॉर्मेट में? मल्टीप्लिकेशन के। उसमें कौन है? ई टू द पावर की टर्म है, दिख गई भाई। पहली स्टेप जो आप करोगे, यू विल टेक y को आउट। जैसे ही आप y को, जस्ट अ सेकेंड, जैसे आप y को आउट करोगे आपको यहाँ पे वन अपॉन दिखाई देगा d square plus two d plus three into दिखाई देगा e raise to two x into x square. According to case number five हमें अब किसको बाहर लेना है मेरे दोस्तों? ई रेस टू एक्स को आउट, यानी कि आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो take e raise to two x out, but at the same time all the d's should be replaced by d plus uh, a. अब बताओ देख के मुझे यहाँ पे ये है आपका a, तो d should be replaced by d plus कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? टू हो जाएगा। इजी है। अब बताइए यहाँ तक आने के बाद आप इसको डायरेक्टली सॉल्विंग के लिए जाइए, जैसे सर ने बोला e raise to two x को बाहर निकाल दिए, निकाल दिए ना। अब इसके बाद आपके पास जितने सारे डीज है, all the d's should be replaced by आपको क्या करना होगा, d प्लस टू करना होगा। So d plus two plus two into d plus two, आप समझ रहे हो ना, सारे के सारे d मैं रिप्लेस कर रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे बढ़िया सा मैंने क्या लिख दिया, एक्स स्क्वायर लिख दिया। अब मुझे बताइए ब्रैकेट स्क्वायर सॉल्व करना तो आप सबको आता ही होगा, बस मैं आपको सपोर्ट कर लेता हूँ। देखिए तो d का square plus two into two d यानी कि four d plus four plus two d plus four plus three, जो भी कुछ है साथ में यहाँ पे आपकी टर्म आई एक्स स्क्वायर की। आया सब कुछ समझ में? अगर ऐसा है तो दोस्त ये सिंप्लीफाई भी तो कर लेते हैं। E raise to two x as it is one upon, बताओगे डी स्क्वायर का term as it is, four d plus two d comes out to be कितना आएगा, सिक्स डी आएगा, चार चार और तीन कितना हो जाएगा यहाँ पे ग्यारह, और यहाँ पे आएगी आपकी टर्म एक्स स्क्वायर। अब मेरी आपको पूरी की पूरी रिक्वेस्ट, बड़ी सारी रिक्वेस्ट है, आप देखो पूरे गेम में से e to the power two x end तक के बाहर रहेगा। अब सवाल बचता है कि इस वाले को किस तरीके से सॉल्व किया जाए। अब मैं कुछ बोलूंगा ही नहीं, ये तो आप ही दिमाग लगाओगे कि इस वाले को कैसे सॉल्व करना है। आपको फोकस करना है इस बंदे पे। Have you seen this term somewhere in the shortcut method? Absolutely. आपका ये जो अब सम है ये पूरी तरीके से केस नंबर फोर में कन्वर्ट हो चुका है, जहां पे आपको पॉलिनोमियल या फिर अलजेब्रिक फंक्शन आने के बाद बाइनोमियल सीरीज यूज करनी है। भाई अभी अभी सीखे हैं तो lowest power term of d यानी कि इसमें से आप लोगों को इसके बाद क्या करना है, इस प्लस इलेवन को बाहर निकालना है और पूरे सम को केस फोर से सॉल्व करना है। Are you guys getting my point? तो देखो केस नंबर फाइव कैसे ट्रीट होती है, उसको आपको बस प्लग इन करना है केस नंबर फोर और फिर आपका सम जो है वो पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। देखो अगर आपको और कोई छोटा मोटा डाउट है तो इसी सेम सम को अगर मैं इमेजिनेशन में लाऊं और आपको दिखाऊं कि भाई मुझे अब ये सॉल्व करना है one upon d square plus two d plus three and let's say we have e raise to two x के साथ कॉस ऑफ टू एक्स वाला टर्म। तो can you please help me, same sum के लिए आप क्या करोगे, जैसे आपको पता है same step e raise to two, I am sorry, e raise to two x वाला टर्म जो है वो आपका, हाँ, e raise to two x वाला जो टर्म है दैट विल बी आउट हो जाएगा और आपको जहां जहां पे d है वहां वहां पे d प्लस टू रिप्लेस करना है। तो भाई सारी स्टेप्स जो है वो सेम आएगी। एंड में यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर है बस मैंने रिप्लेस कर दिया अगर cos टू एक्स से, तो ये टर्म ऐसे कुछ आके रुकेगी। मुझे हेल्प कर सकते हो आप लोग, वन अपॉन बताओगे यहाँ पे आएगा d square plus six d plus eleven और बढ़िया सा यहाँ पे होगा cos टू एक्स का टर्म। अब मुझे आप बताइए इस पर्टिकुलर सेक्शन पे फोकस करोगे तो आपको क्या दिखाई देगा मेरे दोस्त, ये है cos की टर्म, कहीं देखा है? This is clearly case number two. अगर आपने अब तक नहीं सीखा है तो भाई ऑलरेडी लिंक डिस्क्रिप्शन में है और केस नंबर वन से लेके सेवन तक सीखना ही है, तो यू शुड अंडरस्टैंड कि cos टू एक्स मतलब हमें पता है केस टू जहां पे हमें सिखाया गया है डी स्क्वायर शुड बी प्यार से replaced by minus a square. तो कुछ इस तरीके से आप इस सम को उसके बाद केस टू को प्लग इन करके केस फाइव का पूरा का पूरा सम जो है वो सॉर्ट आउट कर सकते हो। आया है समझ में, सबको क्लियरली समझ में आ रहा है, ये मैं कंसिडर करके चलूं। अब इसके इमीडिएटली बाद आपको जाना है नेक्स्ट एक सम के लिए जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लगता है मुझे। मीनवाइल उसके लिए आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। चलो मैं कुछ चीज़ें आपको सिखा देता हूँ, आपको आती भी होंगी। For example if I am dealing with one upon x cube d x, मतलब वन अपॉन एक्स क्यूब का मुझे इंटीग्रेशन करना है, तो ट्रिक बता देता हूँ। मुझे बताओ एक्स की टर्म ऊपर या नीचे? नीचे। एक्स की टर्म नीचे तो आपको आया गुस्सा, आपने लिखी टर्म माइनस वन। अब ये जो एक्स क्यूब आपको दिखाई दे रही है इसकी पार कम करो तो चुपचाप दिखाई देगा एक्स का स्क्वायर, और जो पावर में वो चुपचाप आपको क्या लिखना है बाजू में। तो ये देखो कुछ इस तरीके से आप इंटीग्रेशंस को फाइंड आउट कर सकते हो। अब बताओ मुझे one upon x raise to seven होगा तो मुझे पता है आपको आता है, can you please tell me one upon x raise to seven को किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा? कम ऑन, माइनस वन की टर्म तो आएगी आएगी। अब आपको बताया कि पावर कम करो, जो कम की हुई पावर है वो चुपचाप आपको कहाँ पे प्लग इन करनी है, मतलब बाजू में लिखनी है। तो ये रहा आपका आंसर। इसी के साथ साथ वन अपॉन एक्स स्क्वायर भी अभी फाइनली बताओगे, वन अपॉन एक्स स्क्वायर का आपका आंसर आएगा। चलो बताओ, माइनस वन, सर ने बोला है पावर कम करो, अब एक्स स्क्वायर का पावर कम करोगे तो एक्स आएगा, रेस्ट वन लिखने की आदत नहीं है, बाजू में भी वन ही आएगा। तो दिस इज हाउ आप लोग आपके आंसर्स जो है वो इंटीग्रेशन के लिख सकते हो अगर आपको थोड़ा बहुत इंटीग्रेशन आता है तो। अब आप पूछोगे क्यों सर, क्यों हमें आप परेशान कर रहे हो, तो भाई इसी के साथ साथ एक और छोटी चीज आपको मैं सम के हिसाब से बताता हूं। देखिए तो d square minus two d plus let's have one into y is equal to, हम लोग कंसिडर करते हैं ई रेस टू एक्स, है ना, और इसके साथ ले लेते हैं अपन, अ, यहाँ पे ले लेते हैं term called as x cube. चलो आप मुझे सपोर्ट करो, this is the sum we need to solve. अब आपको पता है पहले स्टेप में क्या करने वाला हूँ, आई टेक वाई को लेफ्ट हैंड साइड में वन अपॉन, आप इसको लिख सकते हो d square minus two d plus one, सही है ना। अब यहाँ पे e to the power x आएगा और साथ में आपका x क्यूब का टर्म आएगा। देख के पता चला दो टर्म है तो भाई केस नंबर फाइव लगेगा बिकॉज e की भी टर्म है। तो रूल के हिसाब से जाने से पहले मुझे इसको देख के एक बहुत अच्छी टर्म याद आई। अगर आप उल्टा सोचो तो जैसे कि आपने a plus b bracket square सीखा है, है ना, comes out to be a square plus twice a b plus b square. With the similar strategy अगर मुझे ये चीज डील करनी है तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैं इसको प्यार से ये लिख सकता हूँ, this is d minus one bracket का स्क्वायर। आप चाहिए तो उल्टा ट्रेवल करके इसको चेक कर सकते हो। अब जबकि मैंने इसको लिखा तो ये e raise to x upon x square x cube का टर्म आपका एज इट इज मैंने लिख दिया, यहाँ तक क्लियर है। फिर आप अपनी स्ट्रेटेजी लगाओ, सर ने बोला है ई रेस टू एक्स को आउट करो, बोला है ना सर ने, और सर ने ये भी बोला है all the d should be replaced by d plus. अब देखो x का कोएफिशिएंट कितना है, a कितना हुआ वन, तो d should be replaced by d plus one. तो चलिए ना अब मैं इसको लिख देता हूं तो आपको बहुत मजा आएगा। ये देखो all the d should be replaced by d plus one minus one bracket square, then there is e raise to x का टर्म और साथ में आएगी term called as, I am sorry ये जो टर्म है मैंने लिखनी नहीं चाहिए थी, I am so sorry, I am sorry, हाँ ये मेरी मिस्टेक है। हम्म, तो ये तो भाई d प्लस वन हो गया। हाँ तो मैंने यहाँ पे e रेस टू एक्स को ऑलरेडी बाहर लेना था and this is my one upon x cube का term, I am so sorry, right. अब बताइए यहाँ तक आने के बाद आपको ये माइनस वन प्लस वन पूरी तरीके से कैंसिल होते हुए दिखाई देगा and the term that you get in this case is e raise to x तो शानदार तरीके से बाहर होगा, माइनस वन प्लस वन हट गया तो यहाँ पे बचा सिर्फ और सिर्फ डी स्क्वायर और साथ में टर्म बची आपकी सिर्फ और सिर्फ कौन सी, एक्स क्यूब की। आया समझ में? अब अगर यहाँ तक आपको सारी चीजें समझ में आ रही है तो can you please tell me, इसके बाद सम खत्म होने वाला था बट इस डी स्क्वायर की वजह से सम अटका है। तो we all know that, we all know that one upon D जो होता है दैट इज ऑलवेज इक्वल टू क्या होता है, सीख चुके हो भाई मेरे से, यहाँ पे इंटीग्रेशन होता है। तो वन अपॉन डी स्क्वायर का मतलब है आपको दो बार इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। लोड मत लो, मैं आपको हेल्प कर देता हूँ मेरे दोस्त। ये ई रेस टू एक्स का टर्म आप एज इट इज लिख ही रहे हो, है ना, ये वन अपॉन डी स्क्वायर आप एज इट इज लिख दो, मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ step, I am sorry, one upon x cube. अब आप देख लो e to the power x ये डबल इंटीग्रेशन में है तो कोई बात नहीं है, आप डबल इंटीग्रेशन का डायरेक्ट साइन दो वन अपॉन एक्स क्यूब और आपको दो बार डी एक्स डी एक्स लिखना पड़ेगा इन दिस केस।
कोई वांदा नहीं। अब मुझे बताइए ई रेस टू एक्स की टर्म एज इट इज, पहला वाला इंटीग्रेशन सॉर्ट आउट कर लेते हैं। आपको अभी अभी सिखाया है वन अपॉन एक्स क्यूब का इंटीग्रेशन एक्स नीचे होने की वजह से माइनस वन, और पार कम करो बाजू में चिपकाओ तो ये आया आपका सबसे पहला वाला इंटीग्रेशन का आंसर। क्लियर। अब इसके साथ ये जो माइनस साइन है और ये जो टू है, जो भी कॉन्स्टेंट है बाहर लो, बचेगा कौन, वन अपॉन एक्स स्क्वायर, साथ में चिपकेगा dx। चलो बताओ, आपको आपका आंसर मिल जाएगा minus e raise to x by two and खुशी खुशी we have got this, we know this, this is minus one upon x आएगा और ये रहा आपका simplified version e raise to x upon कितना आएगा मेरे दोस्त, two x. So that's it, this is your final answer, provided आपको ये छोटे मोटे इंटीग्रेशन के फॉर्मूलेज आने चाहिए जो कि मैंने ऑलरेडी आपको सिखाए। क्लियर है? चलिए अगर ये भी पैटर्न आपको समझ में आया तो आपका केस फाइव का ऑलमोस्ट पैटर्न भाई खत्म है। अब आपको कुछ न्यूमेरिकल्स देखने होंगे, एमसीक्यूज देखने होंगे। सम को देख के पता चल रहा है कि भाई यहाँ पे e raise to minus three x के साथ साथ एक और भी टर्म है, सही है ना। अब अगर आपको देख के ये क्लियरली समझ में आ ही रहा है तो मुझे बताइए पूरे टर्म में से कौन सी टर्म बाहर आएगी, e raise to minus three x बाहर आएगी। देखो हम लोगों का लक कितना खराब है, यहाँ पे सब जगह पे यू कैन फाइंड कि आपको e raise to minus three x का टर्म दिखाई दे ही रहा है। अब अगर ऐसा सीन है तो सॉल्विंग तो करना ही पड़ेगा ना भाई। देखो तो सही किस तरीके से मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ। आई कीप y की term as it is one upon, चलो मेरे साथ रहो, d square plus six d plus nine, all of you please be with me. और यहाँ पे e raise to minus three x, और आपको पता है x raise to minus three को मैं अपॉन एक्स क्यूब के फॉर्मेट में जरूर लिख सकता हूं। जैसे ही मैंने इसको लिखा दिमाग की बत्ती जली, जो मैंने प्रीवियसली आपको सिखाया था। देखिए तो सही, क्या आप मेरे लिए थोड़ा बहुत उल्टा जा सकते हो क्या? I am sorry, this is, हाँ दिस इज, ये पूरा ही अपन इरेज कर लेते हैं। दिस इज नाइन था, है ना, ई रेस टू क्या था, हाँ e raise to minus three x वाला टर्म था और साथ में यहाँ पे आया था आपका एक्स क्यूब वाला टर्म, सही है। अब मुझे बताओ, ये मैं वापस लिख रहा हूँ तो ये आपको पता चला होगा कहाँ से मैंने लिखा। यहाँ पे e to the power minus three x का टर्म एज इट इज और ये आपका एक्स क्यूब का भी टर्म एज इट इज। अब आपको पता है रूल के हिसाब से case five tells us e raise to minus three x वाले भाई साहब को क्या कर लो, आउट करो और d की जगह पे रिप्लेस करो d प्लस द कोएफिशिएंट, यानी कि कौन है, माइनस थ्री, यानी कि d should be replaced by d minus three. तो देखिए दोस्तों, अब जब करूंगा तो आंसर आएगा e to the power minus three x वाले अंकल को बाहर लिया, वन अपॉन यहाँ पे जितनी सारी d की टर्म है should be replaced by d minus three plus three लिख दिया, स्क्वायर लिख दिया और यहाँ पे वन अपॉन एक्स क्यूब आपका एज इट इज लिख दिया। I hope it is clear to you. Now खुशी देखो, माइनस थ्री प्लस थ्री की टर्म हट गई, तो ये तो हम लोगों ने अभी अभी प्रैक्टिस किया इसी तरीके का समय e raise to minus three x, यहाँ पे आएगा d का स्क्वायर और साथ में टर्म आएगी कौन सी, समझ आया? अब अगर हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो will you please help me, इसके बाद अगर मुझे सम को सॉल्व करना है तो मेरी टर्म्स जो है वो किस तरीके से वर्कआउट होंगी, चलिए देखते हैं। अब इसको सॉल्व करना है तो मुझे करना पड़ेगा e to the power minus three x as it is one upon d square, अभी अभी देखा डबल इंटीग्रेशन आएगा और वन अपॉन एक्स क्यूब की टर्म जो है वो आपकी एज इट इज यहाँ पे बैठेगी। ट्रू, क्लियर, समझ में आया? अब अगर ऐसा है तो क्यों ना इसको मैं थोड़ा सा आंसर्स में कन्वर्ट करने के लिए आपको हेल्प करूँ। E raise to minus three x, पहला वाला integration would clearly lead us to minus one upon, आपको पता है क्या आने वाला है, टू एक्स स्क्वायर, और साथ में चिपका दिया यहाँ पे मैंने डी एक्स, करेक्ट। ये सब कुछ इंटीग्रेशन हम लोग अभी प्रीवियस स्लाइड में जो है वो देख चुके हैं किस तरीके से ट्रिक यूज करना है, बस मैं आपको यहाँ पे डायरेक्टली यूज करने के लिए बोल रहा हूँ। देखिए अब उसके बाद e to the power minus three x का टर्म बाहर, माइनस साइन बाहर, टू भी बाहर, बचा कौन, वन अपॉन यहाँ पे आया आपका एक्स स्क्वायर का टर्म। अब खुद ही बता दो, इसको आंसर्स में कन्वर्ट करना है तो e raise to minus three x as it is, ये आपको पता है माइनस वन बाई कितना आता है एक्स, और ये हुआ आपका फिलहाल फाइनल आंसर, ये बाई टू ऑलरेडी बाहर था। तो कुल मिला के अगर मैं इकट्ठा करूँ तो your answer is e raise to minus three x upon कितना आएगा टू एक्स। आप देख सकते हो कहीं ना कहीं तो आपको ये ऑप्शन जरूर दिखाई देगा। सो ऑप्शन नंबर ए यानी कि option A is nothing but आपका फाइनल आंसर जब भी इस तरीके के सम्स आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। अब नहीं नहीं सर, इसके साथ कुछ और भी अलग तरीके का सम आ सकता है क्या? देख लीजिए भाई, ई रेस टू मैंने क्लियरली लिखा है माइनस एक्स और साथ में लिखा हुआ है कॉस एक्स। अब देखो particular integral पूछा है तो ऑप्शन वाइज भी अगर हम लोग जाएं तो मुझे नहीं लगता है, बिकॉज ये वाईसी वाला पार्ट है तो डी ऑप्शन तो आपका पूरा का पूरा गलत है। अब ए बी सी में अगर आप जाओगे तो कुछ भी हो ये वाला टर्म तो रहना ही चाहिए था। तो e to the power minus x देखो कितनी जगह पे, सिर्फ दो जगह पे है, यानी कि ये वाला ऑप्शन भी आपका पूरी तरीके से हट गया है। तो देख के पता चल रहा है कि हम लोगों के पास ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन सॉरी ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में ही हम लोगों को खेलना पड़ेगा। अब मीनवाइल मुझे तो भाई देख के एक और चीज़ पता चली कि आंसर तो हम लोगों का आ सकता है इमीडिएट बेसिस पे। रीजन बताता हूं मैं, आप देखो सम को सही से लिखोगे तो you will get this as to be d square plus two d plus one. अब आपको मेरी तरी-, मैं जिस तरीके से सॉल्व करता हूँ उस तरीके से सॉल्व करना आना चाहिए मेरे दोस्तों। Y as it is one upon, आपने प्यार से ज़रूर देखा ही होगा इसको, ये कुछ इस तरीके से दिखता है e raise to minus x cos x, because MCQs के लिए ज़रूरी है, आप इसको फटाफट करो। अब देखो मैंने क्या करना है, e raise to minus x को आउट करना है, याद आया, all the d should be now replaced by d plus minus one, यानी कि d माइनस वन से रिप्लेस कर रहा हूँ। तो देखो मुझे क्या दिखाई देगा, e to the power minus x की टर्म बाहर आएगी, है ना, D की जगह पे d माइनस वन आएगा और साथ में प्लस वन का भी टर्म आएगा और यहाँ पे बढ़िया सा cos x लग जाएगा। खुशी खुशी आप ही देखो तो समझ आए, माइनस वन प्लस वन हट गया। भाई ये तो सिमिलर फॉर्मेट है अभी अभी किया हुआ, तो आप डायरेक्टली कर सकते हो, e raise to minus x आएगा, वन अपॉन डी स्क्वायर आएगा और बढ़िया सा यहाँ पे आएगा cos x। चलो दो बार इंटीग्रेशन करना है cos का, आई नो आपको आता है भाई, e raise to minus x मैं सिखा चुका हूँ इंटीग्रेशन ये सारे, फिर भी आपके लिए, सिर्फ आपके लिए वापस बताता हूँ। देखो जब आप इसको सॉल्व करोगे यू अंडरस्टैंड कि e raise to minus x as it is, जब पहला इंटीग्रेशन करोगे cos का that will be nothing but sin x d x, correct है। इसके बाद वापस एक बार इंटीग्रेशन करोगे तो sin का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, तो आपका जो आंसर आना चाहिए था e raise to minus x और साथ में क्या टर्म आनी चाहिए थी cos x वाली। सो देखिए तो सही कहिए ऑप्शन में है क्या, एब्सोल्युटली ये ऑप्शन में है and option C is your answer. So इस तरीके से हम लोगों ने आंसर को क्रैक किया। अब आप पूछोगे सर इनिशियली आपने क्यों बताया था कि आपको पता है, देखो मुझे ये पता था कि ये d plus one bracket square बनेगा, मतलब कुछ भी हो नीचे d स्क्वायर आएगा। जब cos का दो बार इंटीग्रेशन करोगे तो वापस cos की ही टर्म आएगी, जो कि इन दोनों ऑप्शन में से सिर्फ ऑप्शन सी में थी, इसलिए मैं इसको डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकता था। आया है समझ में, क्लियर हो आप? अब देखो अगर ये कुछ पैटर्न्स आपको समझ में आ रहे हैं तो हम लोगों को अब जाना है केस नंबर फाइव के इमीडिएटली बाद केस नंबर सेवन में। मीनवाइल सॉरी केस नंबर सिक्स में। मीनवाइल एक बार वापस देखो, मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको बोली थी, केस नंबर फाइव जो है, केस नंबर फाइव जो है वो केस फोर, टू, सेवन या फिर वन अपॉन डी स्क्वायर के फॉर्मेट में जाती है। ये हम लोग सीख चुके हैं, ये दोनों मैं आपको दिखा चुका हूं। अब बस है कि केस नंबर सेवन में कैसे कन्वर्ट होता है ये हम लोगों को सीखना है, तो केस नंबर फाइव का पूरा का पूरा मैटर जो है वो क्लोज हो जाएगा। केस नंबर सिक्स आप अगर बोर्ड पे देख पा रहे हो तो P I when f of x is equal to ऐसे कुछ x raise to m cos a x या फिर x raise to m sine x वाली टर्म आपको दिखाई दे रही है। देखो आपको पता होगा किसी ने ये बोला है खत्म, okay, tata, bye bye, good bye. तो ये जो लाइन, अ, है ये एग्जैक्टली केस नंबर सिक्स के लिए हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, because case number six is actual में नेवर आस्क्ड केस। तो ये थियरी में भी नहीं पूछी जाती है और एमसीक्यू में तो बिल्कुल नहीं, बिकॉज इसके जो सम्स है वो बहुत बड़े, because case six gets converted into five, then पाँच जो है वो चार, दो, सात या फिर वन अपॉन डी स्क्वायर में से किसी केसेस में कन्वर्ट होती है। तो मेरा सजेशन ये रहेगा out of all the cases आप लोग केस नंबर सिक्स को बिंदास्त स्किप करो, आपको इसके ऊपर एमसीक्यू आने के भी कोई भी चांसेस नहीं है। अब देखते हैं full and final case, that is case number seven, जहां पे पी आई हम लोगों को निकालना है जब एफ ऑफ एक्स का फॉर्मेट रहेगा एक्स इंटू वी का फॉर्मेट। अब ऐसे जब सम्स आएंगे तो इन दैट केस आपको एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला याद ही रखना पड़ेगा। मैं फॉर्मूला आपको सिखा देता हूँ, one upon f of D into x v अगर रहेगा, अगर आप बोर्ड को सही से देखो तो कहीं ना कहीं आपको फॉर्मूला दिख रहा होगा, बट इसके साथ साथ और भी चीज़ें उसके ऊपर आई, इसलिए आपको ये क्लियर नहीं हो रहा होगा। तो देखो आपका आंसर जो आएगा that will be x minus, आप करोगे यहाँ पे f dash of d upon f of d, और यहाँ पे आएगा वापस one upon f of d into कितना आएगा मेरे दोस्त v। This is the standard formula that you have to remember. वापस देखो one upon f of d x into v, दो लोग आए तो पहले x को अलग से निकाल लो, तो x minus f dash d upon f of d तो बॉक्स बैठेगा, ब्रैकेट बैठेगा, then there is again one upon f of d का टर्म और उसके साथ आएगा v का टर्म। तो मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपको ख्याल रखना है, कुछ भी हो आपको केस नंबर टू कहीं ना कहीं तो ज़रूर लगेगी। चलो एक आध कोई सम देख लेते हैं, आपको पूरा का पूरा फॉर्मेट जो है, कॉन्सेप्ट जो है वो पूरी की पूरी समझ में आ जाएगी, राइट। तो चलिए मैं सम ले लेता हूँ, होपफुली आपको समझ में आएगा मैं क्या करने जा रहा हूँ। D square plus d plus one into y is equal to let's have x sine x. तो आपको देख के पता चला दो टर्म्स है, एक x की टर्म है और उसके साथ कोई एक v वाली टर्म होगी जो कि अभी क्या दिख रही है आपको, sin x दिखाई दे रही है। तो चलिए सॉल्व करने की कोशिश करते हैं मेरे दोस्तों। Y को मैं एज इट इज रख रहा हूँ, वन अपॉन मुझे यहाँ पे दिखाई देगा d square plus d plus one और यहाँ पे आएगी टर्म आपकी x इंटू कितनी आएगी, साइन एक्स वाली। क्लियर है? अब जबकि यहाँ तक हम लोग आ चुके हैं, इसके बाद आपको क्लियरली फॉर्मूला यूज करना है। पता है आपको कौन सा फॉर्मूला है, ये देखो आपका फॉर्मूला। अब आप लिखोगे x माइनस, राइट, कंपेयर करो तो आपको समझ में आएगा ये जो आपका d square plus d वाला प्लस वन वाला टर्म है ये आपका टेक्निकली हो जाएगा f ऑफ d। तो उसके हिसाब से अगर जाओ तो यहाँ पे आएगा उसका डेरिवेटिव, d स्क्वायर का डेरिवेटिव आपको सबको आता है, और यहाँ पे d का डेरिवेटिव वन और कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो। तो ये स्टैंडर्ड डेरिवेटिव जो है n x raise to n minus one वाले यूज किए, और नीचे टर्म आएगी d square plus d plus one, है ना, और साथ में one upon d square plus d plus one जो कि एफ ऑफ डी है अपने फॉर्मेट के हिसाब से, और बाद में लगाना है, चिपकाना है हम लोगों को यहाँ पे साइन एक्स का टर्म। आया समझ में? अब आप मुझे सच सच बताओ, x minus f dash d upon f of d one upon f of d sine x, format तो लिख चुके हो, बट अब सॉल्विंग के लिए आपको पीछे से आना पड़ेगा। The term that you are observing over here is sine x, यानी कि this is now got converted into case number two, जहां पे डी स्क्वायर की जगह पे आपको सिखाया गया था माइनस ए स्क्वायर। कुछ याद आया? कोई है नहीं, इसका मतलब वन, तो आपको डी स्क्वायर की जगह पे शानदार तरीके से सब्स्टिट्यूट करना है माइनस वन। तो चलो स्टेप बाय स्टेप करते हैं, आप लोग तो सपोर्ट कर ही रहे हो मुझे। x माइनस यहाँ पे आएगा two d plus one upon D square plus D plus one, सही है ना। अब उसके साथ यहाँ पे आएगा वन अपॉन, देखो तो minus one plus D plus one और यहाँ पे आएगी आपकी टर्म साइन एक्स। देखो लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ, माइनस वन प्लस वन चला गया, राइट। अब आपको ये भी तो पता है कि वन अपॉन डी का क्लियर मतलब आपको सिखाया गया है, का मतलब होता है डायरेक्टली आपको इंटीग्रेट करना है। तो आप खुद ही बता दो, यहाँ पे x की term I minus two D plus one upon यहाँ पे आया D square plus D plus one, सही है ना। इनके साथ वन अपॉन डी और यहाँ पे टर्म आई आपकी साइन एक्स। तो one upon D sine x का मतलब है आपको चुपचाप इस चीज में इंटीग्रेशन करना है साइन एक्स का, जो कि आपको पता है comes out to be minus cos x. तो मैं यहाँ पे x minus two D plus one को ब्रैकेट दे रहा हूँ, D square plus D plus one को एज इट इज लिख रहा हूँ, ब्रैकेट कंप्लीट, और यहाँ पे लिख रहा हूँ minus cos x because sine के इंटीग्रेशन का वो आंसर है। यहाँ तक के सब लोग आए हो, समझ में आया है क्या? देखो अगर आपको सच में यहाँ तक समझ में आया है तो अब इस माइनस साइन को तो मैं पूरी तरीके से गेम से ही बाहर लेता हूँ। अब ये कॉस एक्स की टर्म अंदर लेके जाइए दोस्तों, तो यहाँ पे दिखाई देगा एक्स कॉस एक्स है ना, माइनस ये टू डी प्लस वन का टर्म मैं एज इट इज लिख रहा हूँ, डिवाइडेड बाय आप देख सकते हो ये टर्म वापस यहाँ पे D square plus D plus one है, है ना, और यहाँ पे आपका आया cos x. I am sorry, इसमें आपको यहाँ पे, हाँ यहाँ पे भी अंदर कॉस एक्स लेना पड़ेगा ना, तो ले लिया। अब आप बताइए इसके बाद क्या करोगे? वापस यहाँ पे डी स्क्वायर की जगह पे आप लोगों ने सब्स्टिट्यूट करना है माइनस वन, जो कि सब्स्टिट्यूट करने के बाद वापस आपको आपका सम दिखाई देगा minus as it is, x cos x as it is, just be with me, this is two D plus one और साथ में आएगा माइनस वन प्लस डी और यहाँ पे आएगा प्लस वन और साथ में कॉस एक्स की टर्म। खुशी खुशी माइनस वन प्लस वन चला गया। टर्म्स में सेपरेट आउट कर रहा हूं, आप लोग सपोर्ट कर रहे हो ये कंसिडर करके, x cos x minus two D by D minus one by D और इन दोनों को जो है वो एक काम करते अलग से लिख देता ना, हाँ सही रहेगा। So this will be two D by D के साथ आएगा कॉस एक्स का term, minus one by D के साथ भी आएगा कॉस एक्स का टर्म। मैंने बस टर्म सेपरेट आउट किया है, होप आपको समझ में आया है। तो देखो आंसर क्या दिखाई देगा, डी को डी कैंसिल, तो your answer is minus x के साथ आएगी term cos x minus two into cos x, सही है ना, minus as it is cos का इंटीग्रेशन आएगा सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे साइन एक्स। तो देखो सब जगह से डी हट चुका है और ये माइनस साइन चाहिए तो आप अंदर लो, नहीं लेना है मत लो, this is your final answer. तो भाई अब रहा सवाल ये फॉर्मूला रट्टा मारने का, तो यस आपको याद रखना ही पड़ेगा, बस डैश कहाँ पे देखो ताकि आपको आगे जाके यहाँ पे दिक्कतें ना आए। अब एक चीज हम लोगों की बची थी कि केस नंबर सेवन में कैसे सम कन्वर्ट होता है जब केस नंबर फाइव का सम आता है, और इसी के साथ इसका एक बढ़िया सा एमसीक्यू का पैटर्न है, बहुत फेमस सम है, इसको हम लोग बहुत तरीके से देखेंगे। चलिए तो पहले सम देखते हैं क्या है, उसके बाद थोड़ा सा हम लोग अटैक करते हैं कि आंसर्स किस तरीके से हो सकते हैं। पहले तो मुझे बताओ, एट अ टाइम अगर आप देखोगे सम को तो यू विल सी दैट यहाँ पे तीन टर्म है, एक्स की भी है, ई रेस टू एक्स की भी है और साथ में साइन एक्स की भी टर्म है। तो इस केस में हम लोगों को थोड़ा सा दिमाग तो लगाना पड़ेगा। देखते मैं इसको ठीक से लिख लेता हूँ। पहले तो डी स्क्वायर दिख रहा है मुझे, minus two D plus one दिखाई दे रहा है, y is equal to x e raise to x और साथ में आएगी टर्म आपकी साइन एक्स वाली, करेक्ट है। अब देखो ये जो आपको टर्म दिखाई दे रही है, मैं y को यहाँ पे ले लेता हूँ, थोड़ा सा आप मेरे साथ दिमाग लगाओ, ऐसा पैटर्न हम लोग सीख चुके हैं। This is clearly d minus one bracket square, साथ में आई term x e raise to x और यहाँ पे आया साइन एक्स। पहले तो मुझे बताओ ये कौन सी केस है। आप बोलोगे सर तीन एट ए टाइम तो हमें पता ही नहीं, लेकिन मेरे दोस्त अगर मैं ई रेस टू एक्स की टर्म को कंसिडर करूं तो बची हुई टर्म तो v हो सकती है ना। इसका मतलब है मुझे यहां से क्लियर कट पता चल रहा है कि just because e raise to x का टर्म है, the case is nothing but कौन सा केस है, केस नंबर फाइव। अब केस फाइव हमें क्या सिखाती है, case five tells us take what, take e raise to x भाई साहब को आउट है ना, and all the d's should be replaced by absolutely d plus one के हिसाब से, समझ रहे हो? तो बताओ अब मैं इसको रीराइट करूँ तो ई रेस टू एक्स को तो बाहर ले रहा हूँ, अब मुझे बताओ e raise to x throughout बाहर रहेगा तो इसमें से हम लोगों का आंसर ऑप्शन डी जो है वो हट जाएगा बिकॉज उसमें कहीं, सॉरी सी हट जाएगा बिकॉज उसमें कहीं पे भी ई रेस टू की टर्म नहीं है। दूसरी चीज, अब मैं इसको ईजी करूँ तो d should be replaced by d plus one हो गया, साथ में आई टर्म माइनस वन हो गया, स्क्वायर आ गया, और यहाँ पे x इंटू आपने कितना लिखा, बची हुई टर्म तो v होगी ना भाई, x sin x। तो आप मुझे खुशी खुशी बताओ ये और ये भी कैंसिल हो गया, तो आपका सम जो बचा मेरे भाई वो e raise to x one upon कितना बचा d स्क्वायर, और यहाँ पे आया आपका x sin x। यहाँ तक क्लियर है। अब आप प्लीज इस सेक्शन को एकदम सही तरीके से देखो तो you will understand x into v का फॉर्मेट है, यानी कि now your sum has got converted into case number seven जहां पे x इंटू वी का फॉर्मेट होता है। तो फॉर्मूला याद है, मैं वापस प्रीवियस स्लाइड पे लेके जाता हूं आपको, you will understand there is a formula x into v के लिए। तो देखो फॉर्मूला वापस याद रखो, x minus f dash d upon f of d into one upon f of d into v। तो भाई मैं वही फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, कंपेयर किया जाए तो ये टर्म अब मेरी कौन बन गई, एफ ऑफ डी बन गई, सही है ना। तो देखो एक बार आपके लिए वापस एक बार फॉर्मूला लिख लेता हूँ यहाँ पे, one upon f of d into x v is equal to x minus f dash d upon f of d, बस आपके लिए लिख रहा हूँ भाई। और यहाँ पे one upon f of d into क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। बस सिंपल एक्सप्लेनेशन के साथ अगर मैं जाऊँ तो मुझे यहाँ पे यहाँ तक तो ई रेस टू एक्स की टर्म मिल चुकी है, आप देख सकते हो, है ना। अब मुझे बताओ ये आएगा x minus f dash of d, d square का अगर मैं डेरिवेटिव लूँ तो आएगा टू डी अपॉन ये डी स्क्वायर का term as it is, one upon d square as it is, और वी का मतलब है इसमें से जो बचा है वो यानी कि सिर्फ और सिर्फ sin x। I hope it is clear to you. Now फटाफट बताओ, आपको पीछे से आना है तो यू हैव गॉट दिस कि आपका सम जो है वो अब कन्वर्ट हो चुका है केस नंबर टू में। देखो कितनी मजेदार चीज है, केस फाइव से सम कन्वर्ट हुआ सेवन में, सेवन से कन्वर्ट हुआ केस नंबर टू में। तो बहुत इंपॉर्टेंट सम है, ध्यान दो दोस्तों। अब ये तो हमें सिखाता ही है कि डी स्क्वायर की जगह पे माइनस ए स्क्वायर यानी कि माइनस वन का स्क्वायर यानी कि माइनस वन आपको सब्स्टिट्यूट करना है। तो सिंपल चीज है, सब्स्टिट्यूशंस मेरे चालू रखता हूँ, e raise to x as it is, x minus एक डी एक डी कैंसिल कर दीजिए तो टू बाई डी दिखाई देगा, और यहाँ पे one upon minus one into कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, साइन एक्स हो जाएगा। ट्रू, समझ आया। अब ये माइनस साइन को बाहर लो तो minus e raise to x होगा, साइन एक्स को अंदर लो तो एक्स इंटू साइन एक्स होगा, माइनस टू बाई डी और यहाँ पे आया आपका साइन एक्स। तो अब मुझे सच सच बताइए मेरे दोस्तों, ये जो है ना नीचे डी का मतलब आपको पता है इंटीग्रेशन, तो मैंने बस क्या करना है, minus sign as it is, e raise to x as it is. वैसे तो मुझे दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं विद माइनस साइन, राइट। अब यहाँ पे एक्स साइन एक्स वाला तो सिर्फ एक ही ऑप्शन है, अगर आप ऑप्शन नंबर ए को, सॉरी ऑप्शन ए को देखो तो इसी के साथ साथ minus sign as it is, two as it is, one by D का मतलब होता है integration of sine x d x आपको करना पड़ेगा। तो पूरा सम जब सॉल्व होगा you will get your answer as to be minus e raise to x, then there is x sine x minus two और ये हो जाएगा minus of cos x. Sine का इंटीग्रेशन का आंसर है ना दोस्त, so minus minus would become plus and the answer, final answer that you get is e raise to x, x sine x plus two cos x. So that's all. ये अगर आप चेक करोगे तो this is clearly your option A. तो your answer in this case, sorry answer option is nothing but option number A. तो आई होप आपको ये सब कुछ समझ में आ रहा है। देखिए दोस्तों, केस वन टू थ्री फोर फाइव, केस सिक्स को स्किप करके केस सेवन, ये हम लोग सब कुछ सीख चुके हैं। मैंने आपको एमसीक्यू के पैटर्न्स भी दिखाए। अब मैं आपको सच बताऊं, अगर आप इतने एमसीक्यूज को भी सही से करो तो आपको एग्जाम में कोई भी किसी भी पैटर्न का एमसीक्यू आए रिगार्डिंग केसेस short cut method, आप लोग इसको ऑफिशियली सॉल्व कर सकते हो। Please do not ignore it. आपको ये बेसिक रेफरेंस मिल चुका है, आप चाहे किसी भी बुक से या फिर मैं कुछ पीडीएफ जो है वो आपको दे देता हूँ where you can find the numericals यानी कि एमसीक्यूज ऑफ short cut method आप सही तरीके से कर सकते हो। मीनवाइल आ, मेरे टेलीग्राम के चैनल पे मैं इसकी पीडीएफ फॉर्मेट जो है, जो मैंने लिखा हुआ है ऑलरेडी बोर्ड पे आपको दिखाई दे रहा है, वो भी आपके साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करता हूँ। आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए thank you, thank you so much.